दोस्तों DSSSB की ऑफिशियल वेबसाइट पे दो और नए नोटिस हैं वो जारी कर दिए हैं आज के ही दिन। अभी थोड़ी देर पहले ही ये दोनों नोटिस हैं वो जारी किए गए हैं ऑफिशियल वेबसाइट पे। तो मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ कि कहाँ पे ये दोनों रिजल्ट हैं वो जारी किए गए हैं और क्या उनमें दिया गया है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि एजुकेशन और उससे रिलेटेड जितने भी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन है, अपडेट्स हैं, वो यहाँ पे आपको रेगुलरली मिलती रहेंगी। ठीक है, देखिए सबसे पहले आपको जो ऑफिशियल पेज है DSSSB का उसको ओपन कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे रिजल्ट वाले ऑप्शन पे जैसे ही जाओगे तो रिजल्ट्स वाले ऑप्शन पे जाते ही आपके पास एक नया पेज निकल करके आता है। उसके बाद आपको लेटेस्ट रिजल्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही लेटेस्ट रिजल्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे उसके बाद ये पेज निकल करके आएगा। तो उसमें यहाँ पे देखो आपके पास वन और टू, ये सीरियल नंबर जो दिया गया है नोटिस नंबर ग्यारह पिचासी और नोटिस नंबर ग्यारह चौरासी, ये अभी अभी जारी किए गए हैं। और इससे पहले थोड़ी देर पहले ही रिजेक्शन नोटिस जो नोटिस नंबर है तेरह सोलह और एक सप्लीमेंट्री रिजल्ट जारी किया गया था तेरह पंद्रह नोटिस नंबर, ये मैंने आपको ऑलरेडी बता दिए थे अभी थोड़ी देर पहले। तो अभी जो जारी किए गए हैं वो हैं ये नोटिस नंबर ग्यारह चौरासी और पिचासी, दोनों आगे पीछे। ठीक है, तो मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ क्या इन नोटिस में दिया गया है। यहाँ पे मैं इनको डाउनलोड कर लेता हूँ, फिर बताता हूँ यहाँ पे कि क्या इनमें दिया गया है। देखिए दोनों नोटिस मैंने यहाँ पे डाउनलोड कर लिए हैं। नोटिस आप देख सकते हैं, नोटिस नंबर है ग्यारह पिचासी और आज के दिन ही ये जारी हुए हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं। देखिए पोस्ट है junior assistant and post code है दो बटा सत्रह। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं in services department G N C T D. अब यहाँ पे क्या है कि एक रोल नंबर दिया गया है कैंडिडेट का, यहाँ पे आप देख सकते हैं रोल नंबर, और इस रोल नंबर का जो कैंडिडेट है, जो इनके ई डोजर फिल हो रहे थे, तो इस कैंडिडेट के जो ई डोजर है उसमें कुछ डॉक्यूमेंट्स की कमी रह गई। यहाँ पे रिमार्क्स में डॉक्यूमेंट बताया गया है कि कौन सा डॉक्यूमेंट है जिसकी कमी रही है। तो इसको सेकंड एंड फाइनल अपॉर्चुनिटी दी गई है इस कैंडिडेट को कि वो अपना जो डॉक्यूमेंट है वो फिल कर दे। और कब तक फिल कर दे, तो देखिए यहाँ पे डेट भी दी गई है कि the e dossier link shall be active. कब तक एक्टिवेट रहेंगे? आठ जुलाई 2021 से लेकर के बारह जुलाई 2021 के बीच में। उसके बाद इसका जो फाइनल रिजल्ट है वो डिक्लेयर कर दिया जाएगा, और अगर इस कैंडिडेट ने जो अपना डॉक्यूमेंट है वो अपलोड नहीं किया तो इसको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहला नोटिस तो ये था। दूसरा मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे। दूसरा नोटिस ये है, यहाँ पे आप देख सकते हैं सात सात दो हज़ार इक्कीस, और ये पोस्ट है assistant director community services, notice number है ग्यारह चौरासी और पोस्ट कोड है अड़तालीस बटा तेरह इन एम सी डी। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे भी एक कैंडिडेट का रोल नंबर दिया गया है और उसको फर्स्ट कॉल अपॉर्चुनिटी दी गई है जो ई डोजर फिल करने की। यहाँ पे आप रोल नंबर देख सकते हैं, यहाँ पे रिमार्क्स में इनके जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो देख सकते हैं। यहाँ पे इसको अपना जो ई डोजर है वो फिल भी कर देना है कब से कब तक, वही डेट है आठ जुलाई से लेकर के, और उसमें बारह जुलाई थे, यहाँ पे सत्रह जुलाई दे रखा है। तो इसके बीच में जो ई डोजर है उसके लिंक एक्टिवेट रहेंगे। तो इन दोनों कैंडिडेट्स को सलाह दी जाती है कि अपने जो डॉक्यूमेंट्स है वो अपलोड कर दे, फिल कर दे जो ई डोजर है वो, ठीक है। तो अभी के लिए यही अपडेशन थी, यही न्यूज़ थी आप सभी के लिए, और आगे की जितनी भी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन अपडेट्स के लिए बने रहिए मेरे साथ। Thank you so much.